प्रथम वर्ष के विद्यार्थियों, आपके पाठ्यक्रम में उपन्यास का उद्भव और विकास है, जिस पर हम आज जानकारी प्राप्त करेंगे। उपन्यास हिंदी साहित्य की सभी विधाएँ यूरोपीय प्रभाव से प्रभावित हुई हैं। उपन्यास साहित्य में बंगला साहित्य से प्रभावित होकर अनेक साहित्यकारों ने इस पर प्रभाव स्पष्ट लक्षित होता है। आंग्ल साहित्यकारों ने बंगला में उपन्यासों का सृजन किया। बंगला उपन्यासों को पढ़कर हिंदी के कुछ साहित्यकारों को अपनी भाषा में उपन्यास लिखने की प्रेरणा प्राप्त हुई। फलस्वरूप अनेक उपन्यासकारों की नवीन ढंग की रचनाओं ने हिंदी साहित्य की प्रतिष्ठा को ऊँचा उठाया। प्रारंभ में लिखे हुए उपन्यासों में और आधुनिक युग में लिखे उपन्यासों में हमें पर्याप्त भेद दिखाई देता है। कोई पौधा तुरंत ही परिपक्वता को प्राप्त नहीं कर लेता, उसका क्रमशः विकास होता है। उपन्यास साहित्य की विकासकालीन अवस्थाओं को हम निम्नलिखित भागों में विभक्त कर सकते हैं। विकास की प्रथम अवस्था 1850 से 1900 तक। हिंदी गद्य के आविर्भाव के साथ साथ उपन्यासों का उद्भव भी हुआ। श्री लल्लू लाल जी, मुंशी सदासुख लाल, सदल मिश्र और इंशाअल्लाह खां हिंदी गद्यकारों में अपना प्रमुख स्थान रखते हैं। इनके ग्रंथों में कथा कहानियों की प्रचुरता है। कुछ लोग इंशाअल्लाह खां की रानी केतकी की कहानी को हिंदी का प्रथम उपन्यास मानते हैं, किंतु उपन्यास के प्रमुख तत्वों एवं लक्षणों के अभाव के कारण इसको उपन्यास नहीं माना जा सकता। उक्त गद्यकारों की परंपरा को लेकर हिंदी में अनेक कहानियाँ लिखी गई और लोगों की अभिरुचि कहानियों की ओर लीन होती गई। इसी समय एक अद्भुत प्रतिभा का हिंदी जगत में प्रादुर्भाव हुआ, जिसने अनेक पुरानी परंपराओं को बदलकर साहित्य में नए मूल्य स्थापना की। ये भारतेंदु हरिश्चंद्र थे, जिन्होंने विभिन्न भाषाओं की पुस्तकों को हिंदी में अनुदित किया और अन्य साहित्यकारों को भी इस पवित्र कर्म में लगाकर हिंदी साहित्य को समृद्ध बनाया। भारतेंदु कालीन लेखक बालकृष्ण भट्ट ने भी कुछ उपन्यास लिखे। भट्ट जी के उपन्यासों में हास्य एवं व्यंग्य का भी पुट मिलता है। इनके उपन्यासों में सौ अजान और एक सुजान मुख्य है। भारतेंदु युग में अनुवादों की परंपरा बहुत प्रचलित हुई। मौलिक उपन्यासों को लिखने की अपेक्षा बंगला और अंग्रेजी उपन्यासों के हिंदी में अनुवाद किए गए। स्वयं भारतेंदु जी ने कतिपय बंगला उपन्यासों का हिंदी अनुवाद किया। भारतेंदु जी की प्रेरणा से प्रेरित होकर गजाधर सिंह, राधा कृष्ण दास, राधाचरण गोस्वामी, प्रताप नारायण मिश्र आदि अनेक उपन्यासकारों ने बंगला से हिंदी में अनुवाद किए और अनुवादों से ही मौलिक उपन्यास लिखने की उपन्यासकारों को प्रेरणा प्राप्त हुई। द्वितीय अवस्था 1900 से 1915 तक। यह काल उपन्यासों की विविधता और आधिक्य आधिक्य के लिए प्रसिद्ध है। इस काल में अनेक बंगला और आंग्ल उपन्यासों को अनुवादित किया गया, साथ ही कुछ मौलिक रचनाएँ भी लिखी गईं। इन उपन्यासों में ऐतिहासिक, सामाजिक तथा भाव प्रधान रचनाएँ भी थी, किंतु इनमें जीवन की वे समस्याएँ न थी जो आधुनिक उपन्यासों में मिलती है। यह काल उपन्यास के विकास का काल माना जा सकता है। यद्यपि इन उपन्यासों में गंभीरता का नितांत अभाव है, किंतु उपन्यास के विकास में इन रचनाओं के योग को एवं महत्व को भुलाया नहीं जा सकता। इस युग में कतिपय मौलिक उपन्यास भी लिखे गए। देवकीनंदन खत्री इस युग के सर्वाधिक लोकप्रिय उपन्यासकार थे। इनके चंद्रकांता एवं चंद्रकांता संतति उपन्यासों से युग परिवर्तन हुआ। खत्री जी के उक्त उपन्यासों को पढ़ने के लिए अनेक अन्य भाषाई अन्य भाष भाषियों ने भी लिखी। जनता ने इन उपन्यासों का हृदय से स्वागत किया। ये अय्यारी जासूस से भरपूर घटना वैचित्र्य के अतिरिक्त और अधिक कुछ नहीं है। चरित्र चित्रण का तथा रस संचार का नितांत अभाव है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इन उपन्यासों को साहित्य की कोटि में नहीं माना है, किंतु जो कौतूहल और घटना वैचित्र्य इन उपन्यासों में मिलता है वह अन्यत्र दुर्लभ है। उपन्यास साहित्य के विकास में इन उपन्यासों का ऐतिहासिक एवं साहित्यिक महत्व है। इस काल में कुछ सामाजिक उपन्यास भी लिखे गए, साथ ही कतिपय ऐतिहासिक तथा जासूसी मौलिक उपन्यास की भी रचना हुई। पंडित किशोरीलाल गोस्वामी और हरिऔध ने भी बहुत कुछ मौलिक उपन्यास लिखे, जिनका तृतीय खड़ी बोली के विकास में पर्याप्त सहायता मिली। तृतीय अवस्था 1915 से 1936 तक। यह काल उपन्यास के पूर्ण विकास का काल माना जाता है। वैसे तो उपन्यास के विकास की द्वितीय अवस्था में ही कतिपय सामाजिक उपन्यास लिखे जाने लगे थे, किंतु इस काल में मुख्यतया सामाजिक उपन्यासों की रचना हुई। समाज की अनेक समस्याओं पर विचार एवं उनका समाधान इस काल के उपन्यासों का विषय रहा है। इस युग के प्रमुख उपन्यासकार प्रेमचंद, उन्होंने अपने उपन्यासों में यथार्थ और आदर्श का वह चित्रण किया है जो एक ओर हमें उच्च आदर्शों की ओर प्रेरित करता है और दूसरी ओर वास्तविकता से भी दूर नहीं जाने देता। प्रेमचंद के उपन्यासों की विशेषता यह है उसमें घटना के साथ साथ चरित्र चित्रण को भी उतना ही महत्व दिया गया है। उन्होंने मध्य वर्ग का यथार्थ एवं सजीव चित्रण किया है। उनके उपन्यासों में कहीं भी राष्ट्रीयता की भावना, कहीं कहीं राष्ट्रीयता की भावना मिलती है। उन्होंने समाज को देखा था, गाँव को देखा था, वहाँ की दुर्बलताओं को भली भांति परखा था। वे समाज के मजदूर के कृषक वर्ग से भली भांति परिचित थे, अतः उनके उपन्यास हिंदी साहित्य का सम्मान बन गए।
उन्होंने अपने घटना चरित्र साक्षेप उपन्यासों में समाज की बुराइयों का यथार्थ चित्रण किया, किंतु उनमें कहीं भी अश्लीलता नहीं आने दी। प्रेमचंद जी के उपन्यासों में सेवा सदन, प्रेमाश्रम, रंगभूमि, गबन, कर्मभूमि तथा गोदान उल्लेखनीय है। इस युग में प्रेमचंद के अतिरिक्त अन्य उपन्यासकार भी हैं, जिनमें प्रसाद, कौशिक, चतुर्सेन शास्त्री, पांडे बेचैन शर्मा उग्र, भगवती चरण वर्मा, वृंदावन लाल वर्मा इत्यादि है। चौथा आता है आधुनिक काल 1936 से उन्नीस तक। सन 1936 से प्रेमचंद की मृत्यु के पश्चात उपन्यास साहित्य का भविष्य कुछ निराशाजनक प्रतीत होने लगा, किंतु उस समय तक कुछ प्रतिभाशाली नवयुवक हिंदी साहित्य में उपन्यास के क्षेत्र में चरण बढ़ा रहे थे। प्रेमचंद के परवर्ती उपन्यासकार दो प्रमुख धाराओं में बट गए। एक थी मनोवैज्ञानिक विचारधारा और दूसरी थी प्रगतिवादी विचारधारा। मनोवैज्ञानिक विचारधारा से प्रभावित उपन्यासकार जैनेन्द्र, अज्ञेय, भगवती चरण वर्मा, इलाचंद जोशी आदि हैं। यह धारा मनोविश्लेषण शास्त्र के प्रभाव में कुंठित अतृप्त वासनाओं की अभिव्यक्ति करती है। वस्तुतः जैनेन्द्र के पात्रों में मनोवैज्ञानिक ढंग से परिस्थितियों का प्रज्ञान करने की क्षमता है, जिससे वे <coughs> असामान्य परिस्थिति में भी अपना संतुलन नहीं खोते हैं और एक दार्शनिक की मन स्थिति ग्रहण कर लेते हैं। भगवती चरण वर्मा के उपन्यास नैतिकता और मनोवैज्ञानिकता के समन्वित रूप है। प्रगतिवादी विचारधारा के नेता यशपाल हैं। ये मार्क्सवाद से प्रभावित प्रगतिशील लेखक हैं। प्रगतिवादी विचारधारा से प्रभावित अन्य उपन्यासकारों में रांगेय राघव, भगवती शरण उपाध्याय, नागार्जुन आदि प्रमुख है। रांगेय राघव ने ऐतिहासिक तथा सामाजिक उपन्यास लिखे हैं, किंतु उनका दृष्टिकोण वैज्ञानिक समाजवादी है। उन्नीस में देश की स्वतंत्रता के पश्चात उपन्यासकारों में और भी अधिक प्रेरणा की लहर दौड़ गई और आज भी अनेक उपन्यास अपनी रचनाओं द्वारा उपन्यास साहित्य को समृद्ध कर रहे हैं। विद्यार्थियों, इस प्रकार से उपन्यास के चार विकास के क्रम को हमने पढ़ा। आज भी उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद में बहुत तरह के उपन्यास लिखे गए हैं और इस उन उपन्यासों में उपन्यासकारों ने समसामयिक परिस्थितियों पर विचार करते हुए और भी अनेक लेखकों द्वारा जो उपन्यास लिखे गए हैं वो भी आज दर्शनी योग्य है। धन्यवाद।